Booting क्या होती है? तो देखिए यहाँ से पढ़ना है, the activity to start a computer is known as booting. तो जैसे ही हम अपने कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो जो एक्टिविटी होती है उसको Booting कहा जाता है। Booting दो प्रकार की होती है, पहली होती है कोल्ड Booting और दूसरी होती है वार्म Booting। कोल्ड Booting का मतलब होता है कि जब हम अपने कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं, जैसे ही हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो उस टाइम होने वाली प्रोसेस को कहेंगे कोल्ड Booting। ठीक है, the process to start computer from beginning, ठीक है, बिगनिंग से स्टार्ट करते हैं उसको कहेंगे कोल्ड Booting। यहीं पे वार्म Booting किसे कहते हैं, तो यदि हमने कंप्यूटर को स्टार्ट कर लिया है उसके बाद फिर से हम उसको अगर रीस्टार्ट करते हैं तो इस प्रोसेस को कहा जाता है वार्म Booting। ठीक है, तो ये होता है Booting का कॉन्सेप्ट। आपके लिए आज का क्वेश्चन है, आपको बताना है आउटपुट डिवाइस के बारे में। आउटपुट डिवाइस का काम क्या होता है और आउटपुट डिवाइस कौन-कौन सी होती है। Thank you.